Hello friend, Himachal GYAN Bhandar में आपका स्वागत है। सबसे पहले सभी को न्यू ईयर की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो हम बात करते हैं Himachal Pradesh public service commission द्वारा जो न्यू रिक्रूटमेंट निकाली गई है उसको लेके। तो ये न्यू रिक्रूटमेंट है नायब तहसीलदार की। ये कल इन्होंने पब्लिश की, डेट यहाँ पर लिखी हुई है, जैसे कि 31 दिसंबर 2021 को इन्होंने निकाली थी। तो आज न्यू ईयर के दिन मैंने सोचा था कि न्यू ईयर के दिन मैं इस वीडियो को अपलोड करूं ताकि आपको न्यू ईयर का एक गिफ्ट मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि ये जो आपका क्लोजिंग डेट है वो कब तक है, कब तक आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो 27 जनवरी तक आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। क्लोजिंग डेट 27 जनवरी है। और जो आप ऑनलाइन फॉर्म है, ऑनलाइन फॉर्म को आप इस साइट से फिलअप कर सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि टोटल नंबर ऑफ पोस्टें कितनी हैं। तो टोटल 20 पोस्टें हैं नायब तहसीलदार की, जिसमें कि अनरिजर्व की 12 को पोस्टें हैं, शेड्यूल कास्ट की 3 पोस्टें हैं, शेड्यूल ट्राइब की भी 3 पोस्टें हैं, ओबीसी की एक पोस्टें है और ईडब्ल्यूएस की भी एक पोस्ट है। पे स्केल भी यहाँ पर लिखी हुई है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट होनी चाहिए आप किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। एज आपकी 21 से बड़ी होनी चाहिए या फिर 21 होनी चाहिए और 45 से कम होनी चाहिए। एज रिलैक्सेशन की बात की जाए तो एज रिलैक्सेशन भी यहाँ पर लिखी हुई है, जैसे कि 5 ईयर एज रिलैक्सेशन है, upper age limit S C of H P के लिए bonafide S C of H P, S T of H P, O B C of H P, ward of freedom fighter of H P, इस तरह के एज रिलैक्सेशन भी है। नेक्स्ट बात करते हैं कि how to apply. तो यहाँ पर पॉइंट्स लिखे हुए हैं कि आपको ऑनलाइन फॉर्म जैसे कि mobile number, email ID, online recruitment application पे आपने इसको फिल करना है। इस तरह के जो भी आपके इस लिंक से आपने फॉर्म को फिलअप करना है, ये यहाँ पर लिखा हुआ है। उसके बाद एग्जामिनेशन सेंटर की बात की जाए तो एग्जामिनेशन सेंटर जो ऑब्जेक्टिव टाइप स्क्रीनिंग टेस्ट होगा उसके लिए शिमला रखा हुआ है, मंडी, सुंदरनगर, कांगड़ा, धर्मशाला, पालमपुर, सोलन, ऊना, नाहन, बिलासपुर, कुल्लू, चंबा, हमीरपुर और उसके बाद केलोंग, ये सभी आपके एग्जामिनेशन सेंटर है जो आपका ऑब्जेक्टिव टाइप स्क्रीनिंग टेस्ट होगा उसके लिए, जो आपका पेपर वन है प्री एग्ज़ाम। एग्जामिनेशन फ़ीस की बात की जाए तो जनरल कैटेगरी की एग्जामिनेशन फ़ीस 400 है। जो आपके कैंडिडेट अदर स्टेट के हैं उनकी फ़ीस भी 400 है। जो आपके एससी ऑफ एचपी और एससी एसटी ओबीसी की फ़ीस हंड्रेड रुपीज़ है और ex service man of HP की कोई फ़ीस नहीं लगेगी। उसके साथ साथ फीमेल कैंडिडेट की भी कोई भी फ़ीस नहीं है।
नेक्स्ट बात करते हैं जो एग्जामिनेशन स्टेशन है, तो ये यहाँ पर लिखे हुए एग्जामिनेशन स्टेशन, आप इसको भी पढ़ सकते हैं। मोड ऑफ पेमेंट आप इसके थ्रू ई पेमेंट गेटवे के थ्रू कर सकते हैं, credit card, debit card, internet banking, इस तरह से आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की, तो सिलेक्शन प्रोसेस स्टेज टोटल थ्री होगी। फर्स्ट आपका स्क्रीनिंग एग्ज़ाम, प्री एग्ज़ाम जिसको हम बोलते हैं, उसके बाद सेकंड आपका मेन एग्ज़ाम होगा। अगर किसी ने प्री एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है उनका ही मेन एग्ज़ाम होगा, तो उसके बाद मेन एग्ज़ाम होगा, उसके बाद पर्सनैलिटी टेस्ट होगा। ये एक क्लास टू की पोस्ट होती है नायब तहसीलदार की। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जाए list of document to be uploaded O T R S portal में आपको कौन-कौन से जो आपको डॉक्यूमेंट है वो अपलोड करने होंगे। तो जैसे कि मैट्रिक की आपको सर्टिफिकेट, बैचलर डिग्री जो आपकी होगी, उसके बाद कैटेगरी से सर्टिफिकेट आपको, बोनाफाइड जो होगा आपका वो, या फिर कोई कैंडिडेट ई डब्ल्यू एस का है तो उसको अपना ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से है तो इनकम सर्टिफिकेट यहाँ पर अपलोड करना होगा। सिलेबस की बात की जाए जो ऑब्जेक्टिव टाइप स्क्रीनिंग टेस्ट होगा उसके लिए, तो जो ऑब्जेक्टिव टाइप स्क्रीनिंग टेस्ट होगा ये आपको 120 मार्क्स का होगा। इसमें 30 मार्क्स आपके जो history, geography, socially economic development Himachal Pradesh का है उससे आएगा, हिमाचल की हिस्ट्री, हिमाचल की जियोग्राफी, इस तरह से 30 जो आपके 50 मार्क्स है, 50 मार्क्स का आपको जैसे कि नॉलेज जो आपका करंट इवेंट्स हो रहे हैं जैसे नेशनल के, इंटरनेशनल के, या फिर जो आपके साइंटिफिक जर्नल साइंस है उस तरह के आपको क्वेश्चन 50 मार्क्स के होंगे। करंट अफेयर इसमें आ गया, इसमें आपके नेशनल और international current affair etcetera etcetera इसमें आ गए। उसके बाद 40 मार्क्स की बात की जाए तो आपको हिस्ट्री से आएंगे, इंडियन हिस्ट्री से, जैसे कि मॉडर्न हिस्ट्री जो है इंडिया की, Indian culture, Indian polity, Indian economy, geography of India, और उसके साथ साथ टीचिंग ऑफ महात्मा गांधी, इस तरह के आपको 40 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे। और यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी है, 1/4 आपकी नेगेटिव मार्किंग होगी, यहाँ पर लिखा भी हुआ है one fourth zero point two five आपकी, अगर एक मार्क्स का क्वेश्चन है तो zero point two five negative marking भी आपकी होगी अगर आपका क्वेश्चन गलत होता है तो। उसके बाद बात की जाए मेन एग्ज़ाम की, तो मेन एग्ज़ाम में आपके टोटल 5 पेपर होंगे, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है subject GK and current affair के आपके 100 मार्क्स का होगा, जनरल इंग्लिश आपकी 50 मार्क्स की होगी, इंग्लिश ऐसे आपके 50 मार्क्स के होंगे, हिंदी आपकी 50 मार्क्स की होगी, और बाई वाइवा जो होगा आपका इंटरव्यू वो भी आपका 40 मार्क्स का होगा। मिनिमम पासिंग मार्क्स यहाँ पर लिखे हुए 33% आपको मिनिमम पासिंग मार्क्स चाहिए हर सब्जेक्ट में।
जो आपका इंटरव्यू होगा उसके लिए आपको रिटन एग्ज़ाम के आधार पर आपको बुलाया जाएगा और ये आपका वन थर्ड रहेगा, यानी कि अगर ट्वेल्व ट्वेंटी पोस्ट है टोटल तो आपको सिक्सटी कैंडिडेट को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। अब बात कर लेते हैं मेन एग्जामिनेशन के सिलेबस को लेके। तो फर्स्ट है आपका general knowledge and current affair, ये आपका हंड्रेड मार्क्स का आएगा। तो यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है कि जैसे हिस्ट्री होगी, जियोग्राफी होगी, सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो गया हिमाचल प्रदेश का, इसके आपको ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे, ट्वेंटी मार्क्स का ये आपको आएगा। उसके बाद knowledge of current events of national and international importance and such matter of everyday observation and experiences in their scientific aspect as may be expected of an educated person who has not made a special study of any any scientific subject. यानी कि आपको जैसे कि जो भी आपके करंट इवेंट हो रहे हैं, नेशनल इंटरनेशनल इवेंट हो रहे हैं, उसके साथ साथ आपको जो जर्नल साइंस है उसके आपको फोर्टी क्वेश्चन आएंगे। उसके बाद आपको जो आपका मॉडर्न हिस्ट्री से आएंगे आपको question, Indian culture, Indian polity, Indian economy, geography of India and teaching of Mahatma Gandhi, इसके फोर्टी मार्क्स के आपको क्वेश्चन आएंगे। टोटल टाइम आपको टू our का मिलेगा इस एग्ज़ाम के लिए। उसके बाद सेकंड पेपर होगा आपका जनरल इंग्लिश का, तो इसके आपको फिफ्टी मार्क्स का ये आएगा, वन एंड हाफ आवर इसको आपको मिलेंगे। इंग्लिश एसे का भी आपको फिफ्टी मार्क्स का आएगा, इसके लिए भी आपको डेढ़ आवर मिलेगा, वन एंड हाफ आवर मिलेगा आपको। इसके बाद हिंदी, हिंदी भी आपको फिफ्टी मार्क्स की आएगी, इसके लिए भी आपको वन एंड हाफ आवर मिलेगा। यहाँ पर लिखा हुआ है कि इंग्लिश में, हिंदी में आपके जैसे कि translation of English passage into Hindi, ये इस तरह से आपको आएगा। सेकंड आपको explanation of Hindi passage in prose and poetry in the same language, composition आएगी आपको। इस तरह से हिंदी का सिलेबस हो आएगा। तो ये बात होगी मेन एग्ज़ाम की। उसके बाद आपका जो भी कैंडिडेट मेन एग्ज़ाम में क्वालिफाइड होगा उसका आपका इंटरव्यू होगा। तो दोस्तों ये थी आज की न्यू नोटिफिकेशन। इसी तरह के नोटिफिकेशन के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहे। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको इसी तरह की न्यू नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you.